नमस्कार, मैं हूँ श्रीमती वंदना, सहायक आचार्य Hindi, government girls college Rajgarh Churu द्वारा चलाई जा रही ऑनलाइन क्लासेस में सभी का स्वागत करती हूँ। बी पार्ट सेकंड ईयर के सेकंड पेपर की अपनी क्लास चल रही थी। टॉपिक हमारा है दस एकांकी में से काल पुरुष और अजन्ता की नर्तकी एकांकी। उसमें हमने उसका कुछ अंश कल के वीडियो में देख लिया था। अब आज के वीडियो में हम आगे का पढ़ेंगे। तो प्रभा और चंदू अनूप आपसी वार्तालाप कर रहे हैं। दूसरा दृश्य चल रहा है। वही दृश्य, वही स्थान, तीन दिन बाद संध्या के साढ़े पाँच बजे हैं। प्रभा सोफे पर औंधी पड़ी है। चंदू भीतर से कॉफ़ी का प्याला लिए आता है। बहू जी बहू जी, बहुरानी बहुरानी। प्रभा एक बार सिर उठाकर देखती है, सारा मुँह आंसुओं से तर है, फिर मुँह छिपा लेती है। चंदू, रानी बहू ठंडी हो जाएगी कॉफ़ी, उठो बहू रानी। तो नहीं पियोगी बहू? चंदू के हाथ की कॉफ़ी उठकर जाने लगता है। न पियो, आखिर मैं भी तो इसी घर में था। अच्छा है, न पियो मेरे हाथ की। प्रभा, चंदू लाओ देखो, बेकार की बातें मत किया करो। कॉफ़ी का प्याला होठों से लगाती है। प्रभा, चंदू ऐसे क्यों देख रहा है? चंदू, अच्छा नहीं लग रहा है आज मेरा घर। साहब का दोस्त बनकर आया था। कहीं ऐसे होते हैं मेहमान? मेरा बस चलता तो मैं उसे घुसने न देता। पाजी बेईमान। प्रभा कॉफ़ी पी चुकती है। तीन दिनों तक यही कमरा साहब के मेहमान की काली छाया से भरा हुआ था। अपने मित्र के साथ तुम्हारे साहब ने इसी कमरे में मेरी इस छोटी सी घटना को अपने विकारों के आतशी शीशे में बढ़ाकर देखा था। चंदू इस तरह सिर दर्द कर रहा है कि चीखूं इसी कमरे में, तोड़ दूँ इन दरवाज़ों को। और कॉफ़ी लाता हूँ बहू, बिल्कुल तैयार है, तबीयत ठीक हो जाएगी बहू। प्रभा, नहीं नहीं, बस सब ठीक है। मुस्कुराती है, फिर हंस पड़ती है। चंदू, एक किस्सा सुनोगे? बहुत अच्छा किस्सा है। चंदू, जी। एक था राजा, एक थी रानी। रानी को अपने पति के ऊपर बहुत अहंकार था और राजा को भी अपनी रानी पर गर्व था। चंदू, साहब आ गए बहू। बहू फिर सुनूँगा यह किस्सा, बड़ा मज़ेदार होगा। प्रभा, अच्छा तब तक अगर भूल जाऊँ तो अच्छा याद कर लूँगी। चंदू का प्रस्थान होता है, अनूप का प्रवेश होता है।
अनूप कहता है, प्रभा प्रभा, इस तरह क्यों बैठी हो, बोलो नहीं, बात क्या है? प्रभा देख कर रह जाती है। अनूप, आओ चलो यहाँ से, यहाँ क्या कर रही हो? प्रभा, कुछ सुन रही हूँ। अनूप, क्या? कुछ देख रही हूँ, अनुभूति भी कर रही हूँ। क्या, कैसी बातें कर रही हो? प्रभा हंस पड़ती है। तुम्हारा वह दोस्त जो तीन दिनों के बाद आज यहाँ से विदा हुआ है, उसकी और तुम्हारी की हुई सारी बातें इस कमरे में गूंज रही है। तुमने ठीक ही सिद्ध किया, वह भी ठीक ही समझ में समझ रहा था। हंस देती है। मेरे आंचल में दाग है, गा पड़ती है। मेरी चुनरी में पड़ी गयो दाग पिया, गाती गाती हंसने लगती है। अनूप घबरा जाता है। चंदू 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 जी सरकार। अनूप, क्या हो गया प्रभा को? प्रभा, कुछ नहीं। चंदू जाओ तुम यहाँ से। चंदू का प्रस्थान। घबराओ नहीं, मैं पागल नहीं हो गई हूँ। मैं अजन्ता की नर्तकी हूँ न, मैं कैसे पागल हो सकती हूँ? मुझे तो नाचना है न। अनूप कहता है, प्रभा मेरी बात सुनो, सुनो एक बात, मेरी ओर देखो, देखो ने। प्रभा, मैं सुन रही हूँ। मेरे आंचल में छोटा सा दाग है। मैं हजारीलाल के संग एक बार भाग गई थी न, तुमने बिल्कुल सही समझा। <clears throat> Anoop, प्रभा मत बोलो इस तरह, यह सब तुम कह रही हो बहुत बुरी बात है। जी हाँ, बुरी बात है, यह सरासर पाप है। कोई लड़की किसी लड़के के संग कहाँ चली जाए, यह बुरी बात तो है ही, इससे काफ़ी कहीं माफ़ी है। अनूप, मैं जितना ही तुमसे चुप रहता हूँ, बचता हूँ, उतना ही तुम मुझे झुकाती चलती हो। क्या यही न्याय है तुम्हारा? प्रभा, सच कहते हो तुम, सचमुच तुम मुझसे चुप रहते हो, मुझसे बचते हो, जैसे कोई कलंक और पाप से बचता हो। यह मैं उस दिन से अनुभव कर रही हूँ जिस दिन मैं माताजी की ऑयल पेंटिंग ले आई थी, जिस दिन वह हजारीलाल का रजिस्टर्ड लेटर मेरे पास आया था। अनूप, बेकार बकती हो तुम। टेलीफोन की घंटी बजती है। प्रभा बढ़कर फोन नीचे रख देती है। प्रभा, तुम्हारा मेहमान तुमसे ठीक ही कह गया है, मुझसे शादी करके तुमने मुझे मुक्ति दी है। स्वार्थ मेरा था, तुम्हारा नहीं। तुम दोनों ने यही फैसला किया है न, बहुत ऊंचा न्याय है तुम्हारा। प्रभा अपने पति अनूप को ऐसा कहती है। अनूप कहता है, झूठ है सब, सरासर झूठ, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। मेहमान ने कहा, आपस में हंसी मजाक कौन नहीं करता, दुनिया करती है। तुम्हारी दुनिया करती होगी, लेकिन मैं वैसी असत्य दुनिया में नहीं रहती जो बाहर भीतर दो टुकड़ों में बटी हो, बाहर कुछ भीतर कुछ, जहाँ कुछ विष जैसा घुटा घुटा हो, जहाँ बुजदिल बसते हों, जहाँ। प्रभा होश में बातें करो। प्रभा हंसती है, खूब होश में हूँ। पृष्ठभूमि में फिर लड़के बच्चों का कोलाहल। चंदू निकलकर दौड़ता है। अनूप, क्या है चंदू, देखो कैसा शोहर है यह।
चंदू प्रवेश कर, साहब, वह जो गूँगी भीखमंगी थी न, वह मर गई। म्युनिसिपैलिटी वाले उसकी लाश को ठेले पर ले जा रहे हैं। लड़के छीन रहे हैं। कह रहे हैं कि वे खुद गूँगी की दाह क्रिया करेंगे। गूँगी उनकी है, वह लावारिस नहीं है। की। अनूप, ठीक है, मर गई वह, अच्छा हुआ। प्रभा बढ़कर बाहर देख रही है। अनूप टेलीफोन ठीक करता है। यह टेलीफोन किसने रखा था? अजीब बात है। मैंने मैंने, प्रभा कहती है। एक अजीब ने। मुझे अपनी बात कहनी थी तुमसे बस अब खूब करो टेलीफोन। तुम्हें यंत्र चाहिए, स्त्री नहीं। अंदर जाती है। अनूप नंबर मिलाता है। हेलो, क्लब। जी हाँ, आया होगा टेलीफोन, दरअसल वह नीचे गिर गया था। जी हाँ, मैं अभी आया, पर मैं वहाँ रुक नहीं सकूँगा, मुझे घर रहना है एट एनी कॉस्ट। कोई बात नहीं, यूँ ही, thank you. Chandu तेज़ी से प्रवेश कर, साहब, साहब। अनूप, क्या है, बोलता क्यों नहीं, बात क्या है? बहुरानी जा रही है। बहुरानी चली जा रही है, रोकिए उन्हें, क्या कह दिया आपने भी, वह मेहमान, वह मेहमान। अनूप चुप है। चंदू पागलों सा बार बार अपनी बात दोहरा रहा है। अनूप, तो क्या करूँ, कदमों पर जा गिरूँ क्या? प्रभा प्रविष्ट होती है, हाथ में केवल चित्र का वही पैकेट। तुम क्या गिरोगे कदमों में, तुम तो काल पुरुष हो, नर्तकी तो मैं हूँ। तुम चाहो जो करो, चरणों पर मैं गिरूँ, यही तो तुम्हारी कला और संस्कृति है न। आगे बढ़ती है। अनूप, कहाँ जा रही हो तुम? प्रभा, क्यों रोकोगे, हिम्मत है हिम्मत तो तुम मुझे सज़ा देने चली हो, तभी सब कुछ छोड़कर केवल मेरी माँ का चित्र लिए जा रही हो। प्रभा, ठीक है, तुम कुछ भी सोच सकते हो, मुझे दो यह पेंटिंग। नहीं दूँगी। सब कुछ देकर केवल यही लिए जा रही हूँ। मैं कहता हूँ वह चित्र मुझे दो। मुझे पता है तुम इस चित्र को सदा के लिए नष्ट कर देना चाहते हो। मैं नहीं दूँगी, इसे नहीं दूँगी। नहीं दोगी? जिस भाव से तुम मांग रहे हो उस भाव से तो कभी नहीं। हम्म, कोई परवाह नहीं, मेरे पास भी एक चित्र है। निकाल कर दिखाते हुए, यह देखो, पहचान लिया न? जब तुम इंटरमीडिएट में थी। मैं भी इस चित्र का ऑयल पेंटिंग कराऊँगा। कहते कहते अंदर जाने लगता है। ज़रूर कराओ, पर याद रखना वह पेंटिंग मेरी नहीं होगी, तुम्हारे विकारों की होगी, तुम्हारी होगी, तुम्हारे झूठे व्यक्तित्व की होगी। कंठ भर आता है। अच्छा भी रहेगा, जो भयानक चित्र तुम्हारे भीतर है वह ऑयल पेंटिंग बनकर तुम्हारे गले में लटका करेगी, अच्छी पहचान रहेगी। प्रभा शून्य में देखती खड़ी रह जाती है। भीतर से चंदू का प्रवेश होता है। बहुरानी, बहुरानी। ऐ क्या कहा बहुरानी? नहीं सुनो चंदू, तुम्हारे साहब कहाँ गए? क्लब में कोई बहुत ज़रूरी काम था, अभी आ रहे हैं। यह लो चित्र, मैं कुछ नहीं ले जाऊँगी यहाँ से। बहुरानी। प्रभा, नहीं नहीं, कुछ नहीं, तुम भीतर जाओ चंदू। मैं चली जाऊँ तो भीतर से दरवाज़ा बंद कर लेना। यह क्या करते हो, जाओ अंदर।
चंदू भीतरी दरवाजे से चिपक कर खड़ा रहता है। सहसा बाहर की घंटी बजती है, जैसे कोई सुनने वाला नहीं है। प्रभा जाते जाते दहलीज में रुक गई। कुछ क्षणों बाद अनूप के मेहमान मुन्नी का प्रवेश। चंदू आवेश में, फिर आ गए तुम? क्यों आए? अब क्या है यहाँ? मुन्नी, अरे अरे अकाल अकल मारी गई है क्या तेरी? पता है गाड़ी छूट गई, रिक्शा लाने में तूने ही तो देर की थी। प्रभा सहसा दौड़कर भीतर जाती है। मुन्नी, प्रणाम भाभी जी, एक गिलास पानी लाओ चंदू, साहब अंदर हैं क्या? पुकारने लगता है। अनूप, ओ अनूप। चंदू, कोई नहीं है यहाँ, तुम जाओ यहाँ से। प्रभा कठोर भाव से एकाएक प्रविष्ट हो, शोर मत करो, उसी तरह फुसफुसा कर बातें करो जैसे पिछले दिनों इस कमरे में अनूप के संग कर रहे थे। मुन्नी डर से चीख पड़ता, भाभी यह पिस्टल। नहीं नहीं। प्रभा डर गए, लो मैं पिस्टल छिपा लेती हूँ, अब बोलो तुम दोस्त हो अनूप के। मुन्नी, भाभी। खबरदार जो फिर भाभी कहा मुझे, मैं हजारीलाल के संग भागी हुई एक लड़की हूँ, जब मैं इंटरमीडिएट में थी। बोलो ठीक है ना? नहीं नहीं, मैंने कुछ नहीं कहा, सब अनूप का वहम है, मैंने तो। वह चित्र भी तुमने नहीं दिया, क्यों ठीक है ना? कैसा चित्र? मुझे कुछ नहीं मालूम, मैंने कुछ नहीं दिया। इधर उधर देखकर भागने की कोशिश करता है। प्रभा, झूठे बुजदिल, भागने की जरा भी कोशिश की तो। मुनि कहता है, मुझे माफ़ करो, मैं मेहमान हूँ, मैं चला जाता हूँ, मेरी गाड़ी छूट गई, नहीं तो। तुम्हारी हमेशा गाड़ी छूट जाती है। मुनि, क्षमा, मैं मेहमान हूँ। प्रभा, और मैं? आप महान हैं, अनूप को आपने अनूप बनाया, नहीं तो उसे। तो तुम इसी तरह बोलते जाओगे, चुप नहीं रहोगे? बोलना बोलना। पिस्टल सामने तान लेती है। मुन्नी डर से कांपने लगता है। सहसा अनूप का प्रवेश होता है। अनूप कहता है, यह यहाँ क्या? मुन्नी अनूप से लिपट जाता है, बचाओ बचाओ, मुझे बचा लो। अनूप कहता है, प्रभा प्रभा, ऐसा न करो, मुझे दो पिस्टल, क्षमा कर दो सब, मुझे दो पिस्टल, लो मुझे मार दो। प्रभा, छूना नहीं मुझे, खबरदार। एक ही संग प्रेम, दया और झूठ, मुझे मुक्ति देने आए हो, एक दया और। अनूप, पिस्टल मुझे दो प्रभा, मैं दया की भीख माँगता हूँ तुमसे। प्रभा, वह स्वभाव है तुम्हारा, तुम्हारे रक्त में कहीं न कहीं वह भिखारी ज़रूर बैठा है जो। नहीं नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं। कांपने से लगती है। पिस्टल हाथ से छुटकर नीचे गिर जाता है। कुछ नहीं, कुछ नहीं। मुड़कर धीरे से बाहर निकल जाती है और पर्दा गिरता है। इस प्रकार से आज हमने काल पुरुष और काल पुरुष और अजन्ता की नर्तकी एकांकी पूर्ण कर लिया है। बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए इतना ही।